Hello friends, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप सपने में ये देखते हैं कि आप किसी काले सांप को मार रहे हैं या कोई काला सांप आपको देख के भाग रहा है या आपसे डर रहा है या आप किसी काले सांप को सपने में मार रहे हैं, तो ये सपना किस प्रकार का होता है, इसके क्या मतलब होता है। sapne me kala saap ko marna एक शुभ सपना की कैटेगरी में जाता है और ये शुभ सपना होता है स्वप्न शास्त्र के माध्यम से भी और मनोविज्ञान के माध्यम से। पहले हम बात कर लेते हैं स्वप्न शास्त्र के माध्यम से sapne me kala saap ko marna का क्या मतलब होता है। sapne me kala saap ko marna का मतलब स्वप्न शास्त्र मनोविज्ञान के माध्यम से होता है कि आपका दिमाग जो कि काफ़ी दिनों से भ्रमित था, किसी न किसी रूप में भ्रमित था, जिसको आप समझ नहीं पा रहे थे या जिसका आप आइडिया नहीं लगा पा रहे थे, वो जो आपका दिमाग भ्रमित था या फोकस नहीं था, वो आपका दिमाग अब संतुलित हो रहा है और फोकस हो रहा है। ये वक्त आपके लिए किसी भी चीज़ को शुरुआत करने का बहुत ही बेहतर है, क्योंकि इस वक्त आपका दिमाग फोकस रहेगा, आपका दिमाग मजबूत स्थिति में जा रहा है। किसी भी चीज़ को प्राप्त करने या किसी भी चीज़ को करने के लिए आपका दिमाग आपको मेंटली स्ट्रांग कर रहा है या आपका दिमाग मेंटली स्ट्रांग है, ये सपने के माध्यम से आपको जानकारी दे रहा है। सपने में आ, kala saap ko marna इस और संकेत करता है स्वप्न शास्त्र के माध्यम से कि शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। अब यहाँ आपको एक चीज़ जानने की जरूरत है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त से संकेत ये नहीं है कि कोई ह्यूमन बॉडी में कोई शत्रु है, कोई मानव है, कोई इंसान है जो आपका शत्रु है, आप उस पर विजय प्राप्त करेंगे, उसको मार देंगे, पीट देंगे, इससे आप विजय प्राप्त करेंगे। इसका मतलब कतई ये नहीं होता है। इसका मतलब होता है शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगा। इसका मतलब होता है शत्रु किसी भी रूप में कोई दृश्य यानी दिखने वाला शत्रु या अदृश्य शत्रु आपके जीवन में है, उस पर आप विजय प्राप्त करेंगे। अदृश्य शत्रु इन द सेंस कि अगर आप अपने बॉडी से परेशान हैं, अगर आपके बॉडी में किसी भी प्रकार की कोई इशू है, आपके बॉडी में कोई समस्या है, डिजीज के रूप में, आ, कोई बीमारी के रूप में आपके बॉडी में कोई समस्या है, तो उससे छुटकारा मिलेगा। आप अपने शत्रुओं पर, आपके बॉडी में जो डिजीज की यानी बीमारी के रूप में शत्रु है, उस पर विजय आपको प्राप्त होगी। शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी कि एक मतलब ये भी निकल सकता है कि आपकी आर्थिक स्थिति में जो गड़बड़ी थी या खराबी थी, तो वो जो आपके, आपकी आर्थिक स्थिति ही उस वक्त आपके लिए शत्रु बन गई थी, उस पर आपको विजय प्राप्त होगा। ये भी इसका संकेत होता है। एक संकेत ये भी होता है कि अगर आपको पढ़ाई में या अपने जॉब या वर्क जो भी है आपका, उसको करने में मन नहीं लग रहा था, तो ये आपके लिए आप खुद ही शत्रु बन गए थे, आ, या आपका दिल या दिमाग ही आपका शत्रु बन गया था, तो उस वक्त उन चीज़ों को करने में आपके लिए जो हितकारी हैं, चाहे आपका स्टडी है, चाहे आपका जॉब है, चाहे आपका बिजनेस है, जो आपके लिए हितकारी चीज़ें हैं, उस जो आपको अच्छा कर सकता है उसमें आपको मन लगेगा। इस सपने का एक अर्थ ये भी निकलता है। दूसरा, sapne me kala saap को अगर मान रहे हैं, आप मार रहे हैं, तो एक्स्ट्रा धन के रूप में आपको धन लाभ होता है। एक्स्ट्रा धन का मतलब होता है कि मंथली के रूप में या फिर एक औसत इनकम के रूप में जो आपको हमेशा से इनकम यानी फ़ायदा होता था या होता है, वो तो होगा ही, उसके साथ में एक्स्ट्रा धन के लाभ आपको हो सकता है। आप चाहे किसी भी अवस्था में वर्तमान में है, उसी अवस्था में उस अवस्था के लिए जो उपयुक्त एक्स्ट्रा धन होगा, उस धन का लाभ आपको आने वाले समय में होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब मैं चाहता हूँ।